नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel ISHANK EDUCATION में। आज की इस वीडियो में हम विद्यालयों का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो अनुश्रवण होने वाला है, इसमें किस प्रकार से भाग लेना है, इसका कार्य क्या है और इसमें किस-किस बिंदु पे प्रश्न पूछे जाएंगे, इसके बारे में विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। साथियों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिहार सरकार शिक्षा विभाग कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव निदेशक जो कि माध्यमिक शिक्षा के हैं, उनके तरफ से सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को एक लेटर जारी किया गया है, जिसमें जिसका विषय जो है ये है कि दिनांक 24/7/2023 से विद्यालयों का अनुश्रवण वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनिश्चित करने के संबंध में। अब इसमें आगे दिया हुआ है कि महाशय उपर्युक्त विषयक निर्देशानुसार अंकित करना है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग के द्वारा सभी जिलों के साथ विभागीय योजनाओं एवं कार्यक्रमों की समीक्षा की जाती है एवं आवश्यक निर्देश दिए जाते हैं। उसी क्रम में जिला स्तर से प्रधानाध्यापकों के साथ साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विद्यालय में हो रही गतिविधियों एवं शिक्षण कार्यों पर समीक्षात्मक बैठक करने का निर्णय लिया गया है। आगे है कि उल्लेखनीय है कि इस कार्य हेतु आपके द्वारा वीसी नोड हेतु विद्यालयों का चयन किया गया है। ऐसे चयनित विद्यालय या केंद्र पर वीसी उपकरण की व्यवस्थाएं यानी कि वीडियो कॉन्फ्रेंस जो जिस माध्यम से होगा उसकी व्यवस्थाएं दिनांक 24/7/2023 के पूर्व कर लिया जाना आवश्यक होगा। अब इस आगे दिया हुआ है कि विभाग ई स्वान, यानी कि ई स्वान का मतलब हुआ कि ई से है एजुकेशन और इसके बाद है स्टेट वाइड एरिया नेटवर्क, शीघ्र ही प्रारंभ करने जा रहा है, जिसके माध्यम से सभी माध्यमिक विद्यालयों तथा मध्य विद्यालयों को इंटरनेट से जोड़ा जाएगा और कंप्यूटर की कक्षा भी शीघ्र प्रारंभ करना प्रस्तावित है। जब तक ई स्वान के माध्यम से लैंडलाइन एवं इंटरनेट कनेक्शन नहीं लगता है तब तक आप अस्थायी व्यवस्था कर बीएसएनएल अथवा किसी ऑपरेटर के माध्यम से इंटरनेट की सुविधा प्राप्त करें। फिलहाल प्रयोग के तौर पर ऐसे माध्यमिक या उच्च माध्यमिक विद्यालय को चुनें जहां पर पहले से ही स्मार्ट क्लासेस चलाने का प्रावधान है। आगे दिया हुआ है कि विभाग के पास उपलब्ध जानकारी के अनुसार 9006 माध्यमिक या उच्च माध्यमिक विद्यालयों में स्मार्ट क्लासेस संचालित है, जिसमें एक टीवी स्क्रीन दिया हुआ है। आप अपने ज़िले के वैसे 10 विद्यालयों को चिन्हित करें और वहां बीएसएनएल का इंटरनेट कनेक्शन, जिसका कि प्रति महीना सात सौ निन्यानवे रुपया पर पैकेज स्थापित करें और ट्रायल के तौर पर यह देखें कि वहाँ इंटरनेट काम कर रहा है या नहीं। साथ ही आप निर्बाध रूप से वीसी कर रहे हैं कि नहीं। निर्बाध का मतलब किसी तरह की बाधा नहीं हो रही है। बीएसएनएल से यह कनेक्शन लेने पर एक लैंडलाइन की सुविधा भी विद्यालय को दी जाएगी। बीएसएनएल द्वारा लैंडलाइन का हैंडसेट निःशुल्क दिया जाएगा। इसके अतिरिक्त और कोई राशि बीएसएनएल को नहीं दिया जाएगा। उक्त इंटरनेट का भुगतान संबंधित विद्यालयों के विकास कोष अथवा छात्र कोष से किया जा सकता है। आगे दिया हुआ है कि बीएसएनएल से इंटरनेट लेने में कोई असुविधा होने पर श्री दिनेश चंद्र दास, जो कि सब डिविजनल इंजीनियर है, उनके मोबाइल नंबर या ईमेल पर संपर्क किया जा सकता है। अतः निर्देश दिया जाता है कि उपरोक्त के आधार पर वीसी सिस्टम स्थापित कर दिनांक चौबीस सात दो हज़ार तेईस से प्रत्येक दिन संध्या चार बजे प्रधानाध्यापक से विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की जाए। जिन विषयों पर चर्चा की जानी है वह नीचे संलग्न है। अब क्या-क्या है इसमें संलग्न वो आपको हम अभी बताने जा रहे हैं। इसका इससे पहले हम आपको ये बता दें कि प्राइमरी स्कूल या मिडिल स्कूल के जितने भी प्रभारी प्रधानाध्यापक है या स्कूल इंचार्ज है, उनको हर एक दिन संध्या चार बजे उस सेंटर पे पहुंचना होगा जहां पे video conference की व्यवस्था की गई है और उसके बाद वहां पर video conference में भाग लेना है और उन आपसे जो सवाल पूछी जाएगी जिला पदाधिकारियों के द्वारा उनको आपको जवाब देना है। अब सवाल पूछे कि किन किन बिंदु पर जाएंगे उस पर हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर नीचे देखिए जो कि अनुलग्नक है, इसमें दिया गया है कि किन किन बिंदु पर आपसे सवाल पूछे जाएंगे। सबसे पहला बिंदु है कि शिक्षकों एवं छात्रों की उपस्थिति। शिक्षकों एवं छात्रों की उपस्थिति जो है वो पहला बूंदी बिंदु रहेगा। इसके बाद है छात्रों की उपस्थिति पचहत्तर प्रतिशत से ज़्यादा रखने पर विशेष जोर, इस बात पर वहाँ पर जोर दिया जाएगा कि हर एक विद्यालय में जो स्टूडेंट का जो अटेंडेंस है, स्टूडेंट की स्टूडेंट की जो उपस्थिति है वो कम से कम पचहत्तर परसेंट रखा जाए। उसके बाद है कि छात्रों की उपस्थिति स्कूल के नोटिस बोर्ड पर लगाई गई है या नहीं। जो कि विद्यालय के जो नोटिस बोर्ड है वहाँ पर आज के यानी प्रत्येक दिन जो स्टूडेंट आए हुए हैं उनका जो उपस्थिति जो है वह नोटिस बोर्ड पर लगाई गई है या नहीं लगाई गई है, इस तरह के सवाल आपसे पूछे जाएंगे। उसके बाद आगे दिया हुआ है कि छात्रों के अभिभावकों के साथ बैठक कब की गई थी, ये भी सवाल आपसे पूछे जाएंगे कि आपने टीचर पेरेंट्स का जो मीटिंग है वो आप कब रखे हुए थे। तो आप देख सकते हैं कि कुछ दिन पहले भी जो एक लेटर निकाला गया था कि आपको बच्चों के अभिभावक के साथ मीटिंग करनी है, तो आप वो देख लेंगे कि किस तारीख को आप अभिभावक से मीटिंग किए हुए थे और वो डेट आप वहाँ पर रखेंगे और आपसे जब सवाल पूछे जाएंगे तो उनका आप जवाब देंगे। आगे है कि क्या पूरे सप्ताह का टाइम टेबल बना दिया गया है और स्कूल के नोटिस बोर्ड तथा प्रत्येक कक्षा में लगाया गया है या नहीं, कि मतलब जो स्कूल का रूटीन जो है, प्रोग्राम जो है वो तैयार किया गया है कि नहीं, हर एक क्लास में वो लगाया गया है कि नहीं। यह भी पूछा जाएगा कि आज क्या पढ़ाई हुई और कल क्या पढ़ाया जाएगा। तो इस तरह से आप साथियों आप देख सकते हैं कि जो स्कूल रूटीन है उनको भी आपको फॉलो करना अनिवार्य हो गया है। आपको ये भी वहाँ पे कहना पड़ेगा कि आज क्या पढ़ाई हुआ है और कल क्या पढ़ाई होगा। आगे हैं कि खेल कूद, क्विज, सांस्कृतिक कार्यक्रम जिसमें कि इको क्लब, वृक्षारोपण, पर्यावरण इत्यादि बैठक कब हुई थी। उसके बाद आगे हैं कि साइंस लैब में कक्षाएँ चली और लैब का वास्तविक इस्तेमाल हुआ या नहीं। इस तरह के क्वेश्चन जो कि साइंस टीचर है उनसे उनके बारे में पूछा जाएगा प्रधानाध्यापक से। आगे है कि जहाँ जहाँ स्मार्ट क्लास या आईसीटी लैब लगे हुए हैं वहाँ कंप्यूटर की कक्षाएँ हुई थी या नहीं, स्मार्ट क्लास में पेन ड्राइव से भेजे गई सामग्री दिखाई गई या नहीं, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आगे पूछे जाएंगे कि शौचालय की सफाई की समीक्षा की जाए, कि मतलब जो आपके विद्यालय में जो शौचालय है वह कब कब साफ़ किया जाता है और किन के द्वारा साफ़ किया जाता है, ये इस तरह का भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। आगे है कि मिड डे मील के मीनू पर चर्चा की जाएगी और यह पूछा जाएगा कि उनका पीपी यानी कि प्रिंट पेमेंट एडवाइस कैसे बनाया गया है। उसके बाद आगे है कि सिविल कंस्ट्रक्शन जैसे कि शौचालय निर्माण, कक्षा का निर्माण इत्यादि यदि उनके विद्यालय में चल रहे हो तो उनकी प्रगति की समीक्षा की जाएगी। आगे है कि डीबीटी द्वारा आच्छादित योजनाओं की समीक्षा की जाएगी, जो कि स्टूडेंट का जो पोशाक राशि, छात्रवृत्ति राशि या नैपकिन की राशि जो डीबीटी के माध्यम से स्टूडेंट को दिया जाता है तो उनके उनके बारे में आपसे सवाल पूछे जाएंगे कि किस तरह की स्थिति आपके विद्यालय में पहले से है और अभी क्या स्थिति हो गई है। आगे है कि समग्र शिक्षा योजना अतिरिक्त वर्ग कक्षाओं के निर्माण तथा मिड डे मील योजना में प्रतिदिन कुल उपलब्ध राशि की आंकड़ा मांगा जाएगा तथा तथा यह भी मांगा जाएगा कि उस दिन राशि से कितना खर्च हुआ। यानी कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके जो समग्र शिक्षा के योजना में जैसे मिड डे मील है उसमें प्रतिदिन कितना राशि आपका है और उस दिन कितना खर्च हुआ और उसका कितना बाकी रह गया है, ये ये भी आपको सूचनाएं वहाँ पे देनी होगी। अब है कि माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय के प्रधानाध्यापक से संबंधित बिंदु कि जो कि हाई स्कूल एवं जो कॉलेज है जहाँ पे प्लस टू की पढ़ाई हो रही वहाँ पे किस तरह से सवाल पूछे जाएंगे, यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं। सबसे पहला है कि उपरोक्त सभी बिंदुओं पर चर्चा की जाएगी कि ऊपर में जितने भी बिंदु थे उन सभी बिंदुओं पर माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों से भी सवाल किए जाएंगे। उसके अलावा सवाल जो पूछे जाएंगे इसमें है कि इसके अतिरिक्त विकास कोष एवं छात्र कोष में कुल कितनी राशि है उसका दैनिक आंकड़ा मांगा जाएगा। इसके बाद है विकास कोष एवं छात्र कोष से कौन कौन सी योजनाएं ली गई हैं इस पर भी चर्चा की जाएगी। और आगे दिया हुआ है कि उपरोक्त समीक्षा के दौरान आप प्रधानाध्यापक से उपरोक्त बिंदुओं पर व्हाट्सएप द्वारा नोट स्कैम सॉफ्टवेयर पर फोटो खींचकर अपने ग्रुप में मंगवाएं। नोट नोट कैम सॉफ्टवेयर सभी प्रधानाध्यापक डाउनलोड कर ले। साथ ही आपके ज़िले से निरीक्षण में जाने वाले पदाधिकारी भी इसे डाउनलोड कर ले और निरीक्षण में पाई गई स्थिति को आपके व्हाट्सएप करें ताकि शाम की बैठक में आप प्रधानाध्यापक से इस पर चर्चा कर सकें। ये ये जो दिया हुआ है ये जिला जो जिला शिक्षा पदाधिकारी है उनको ये दिया गया है कि हर एक जो प्रभारी है, प्रधानाध्यापक है, उनको नोट कैम सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के लिए कहा जा रहा है और कहा जा रहा है कि डीओ साहब को कहा जा रहा है कि आप भी कर लेंगे और अगर आप कहीं निरीक्षण करते हैं तो आप वहाँ पर आ, क्या कहते हैं कि आप भी उस फ़ोटो को क्लिक करके नोट कैम सॉफ्टवेयर पर फ़ोटो खींचेंगे और वो आप अपने ग्रुप में भेजेंगे। तो साथियों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि विद्यालयों का जो औचक निरीक्षण तो हो ही रहा है, अब ऑनलाइन मॉनिटरिंग भी हो हुआ हो रहा है। तो आप सभी से यह विनती है कि विद्यालय को सही सही चलाएं और जो भी विभागीय पंजी है, विभागीय काम है, उनको पूरी तन्मयता से करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।